हे नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं आप सभी का technoZee चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं पांच ऐसी upcoming super smart TV की जो India में लॉन्च होने वाली हैं बहुत ही जल्दी। अगर आप भी दोस्तों एक smart tv लेने का सोच रहे हो तो ये वीडियो पूरा देख लीजिए, हो सकता है जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो उससे अच्छी टीवी आपको मिल जाए। तो यहाँ पर दोस्तों इस लॉकडाउन की वजह से काफ़ी कुछ डिले हो रहा है। जैसे ये दोस्तों लॉकडाउन खत्म होता है मई में, जैसे अभी पता चला है कि फर्स्ट वीक में खत्म हो जाएगा लॉकडाउन, तो हो सकता है कि मई मंथ में ही आपको दोस्तों इसमें से एक दो टीवी मिल जाए। तो टोटली पांच super smart tv दोस्तों आपको बताने वाला हूं मैं आज आपको इस वीडियो में। तो उससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर आए हो नहीं और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को आप जरूर Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे टीवी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन लेके आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं लिस्ट में पहले नंबर की तरफ। यहाँ पर दोस्तों जो पहले टीवी लॉन्च होने वाली है मई में, बिल्कुल कंफर्म है, वो दोस्तों रियलमी की टीवी है। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप कार्ट में क्लिक करके देख सकते हो वो, और आपको यहाँ पर एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ दोस्तों। रियलमी की जो टीवी है दोस्तों दो मॉडल में अवेलेबल होगी, एक 32 एक 43 कंफर्म है ये। और यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे Xiaomi के टीवी में जो कनेक्टिविटी मिलती है या फिर स्टोरेज वगैरह, यहाँ पर आपको जो 32 इंच का मॉडल है वहाँ पर दोस्तों एक या दो जीबी की आपको रैम मिलेगी और आठ जीबी की स्टोरेज मिलेगी। वहीं पर जो 43 इंच वाला मॉडल है वहाँ पर आपको टू जीबी की रैम और सिक्सटीन जीबी की स्टोरेज देखने को मिलेगी। और बाकी ज़्यादा डिटेल अगर देखना है तो कार्ड पे क्लिक करके आप जरूर वो वीडियो देख लीजिए। अब दोस्तों बढ़ते हैं लिस्ट में दूसरे नंबर टीवी की तरफ। यहाँ पर दोस्तों दूसरी की टीवी है वो मी की तरफ से आती है, Mi TV 5 Pro 55 inch 4K ultra HD। वैसे दोस्तों ये टीवी चाइना में लॉन्च हो चुकी है और India में भी आने के काफी ज्यादा चांसेस हैं इस टीवी के। तो चलिए दोस्तों इस टीवी के स्पेसिफिकेशंस के ऊपर भी नजर दौड़ा लेते हैं एक बार। इस टीवी में दोस्तों आपको 55 इंच की QLED panel की डिस्प्ले दिखने वाली है, 4K का दोस्तों आपको रेजोल्यूशन मिलने वाला है, वाईफाई और एंटेना की कनेक्टिविटी आपको इंटरनेट के लिए मिलने वाली है और बाकी सारे पोर्ट्स आपको मिलेंगे इस टीवी में। दोस्तों इस टीवी में आपको चार स्पीकर देखने को मिल जाएंगे और स्टोरेज की बात करें तो चार जीबी की आपको रैम मिलेगी और चौंसठ जीबी की आपको इंटरनल मेमोरी देखने को मिलेगी। 178 डिग्री का दोस्तों आपको व्यूइंग एंगल मिलेगा और अल्ट्रा स्लिम आएगी ये टीवी। और साथ ही साथ में आपको तीन HDMI port, दो USB port आपको दोस्तों Mi TV 5 Pro 55 inch में देखने को मिलने वाले हैं और ये टीवी बहुत ही जल्दी India में आने वाली है। यहाँ पर जो दो दोस्तों तीसरी टीवी आती है वो Huawei की तरफ से आती है, smart TV X 65 inch की। कुछ दिन पहले मैंने दोस्तों इस पे भी डिटेल वीडियो बनाया हुआ, आप जाके जरूर कार्ट में चेक करिएगा।
इस टीवी में दोस्तों आपको एक अच्छी स्क्रीन तो मिली जा रही है 4K के QLED panel के साथ ही साथ। इस टीवी का सबसे खास फीचर है दोस्तों दो, यहाँ पर आपको एक पॉपअप कैमरा मिलेगा। जैसे अभी पॉपअप कैमरे वाले फोन आपको दिखते हैं वैसे दोस्तों आपको इस टीवी में पॉपअप कैमरा देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर अंडर डिस्प्ले आपको 14 स्पीकर देखने को मिलेंगे, जहां पर आपको साउंड काफी कमाल का मिलेगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो इनको इन्होंने कैमरा यूज किया है टीवी में, वो भी यहाँ पर 1080p को Support कर सकता है। और दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज भी काफी कमाल की दी गई है इस टीवी में। यहाँ पर आपको छह जीबी की रैम मिलेगी, एक सौ अट्ठाईस जीबी की आपको स्टोरेज देखने को मिलेगी। मतलब ये स्मार्टफोन का एक हिसाब से कॉम्पिटिटर आप बोल सकते हो, बस ये बड़े स्क्रीन में आएगा। बाकी प्रोसेसर वगैरह भी काफी जबरदस्त लगा है। ज्यादा इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस टीवी को देखना है तो कार्ड को आप जरूर चेकआउट करिए, मैंने इस पर भी एक डिटेल वीडियो बना दिया है। और ये टीवी भी दोस्तों India में बहुत ही जल्दी लॉन्च हो सकती है। यहाँ पर दोस्तों जो चौथे नंबर की टीवी है ये भी Xiaomi की तरफ से आती है, Mi TV 43 inch full screen. Full screen का मतलब आप समझ सकते हो इसके नाम से कि यहाँ पर जो बेजल्स आपको मिलेंगे काफी थिन मिलेंगे, या फिर आप बोल सकते हो 99.9% आपको यहाँ पर स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलने वाला है इस टीवी का। यह दोस्तों टीवी 43 इंच के साथ आने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको 4K ultra HD का Support भी मिलेगा। कनेक्टिविटी में दोस्तों सारी सारी कनेक्टिविटी आपको मिलने वाली है, वाईफाई, ब्लूटूथ, इथरनेट और यहाँ पर यूएसबी के आपको दो स्लॉट मिलेंगे, HDMI के तीन स्लॉट मिलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों ये smart tv है। अब दोस्तों बात करते हैं स्टोरेज के मामले में, तो दो जीबी की यहाँ पर आपको रैम मिलेगी और बत्तीस जीबी की आपको स्टोरेज देखने को मिलेगी। 178 डिग्री का आपका व्यूइंग एंगल मिलेगा और ये एक बजट सेगमेंट में टीवी आएगी। अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस टीवी का, इसी में आएगी। और ये अभी जो करंटली मी के टीवी अवेलेबल हैं India में 43 इंच, इनसे काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है। फीचर भी काफ़ी अच्छा होगा और पिक्चर क्वालिटी भी इनसे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आप एक 43 इंच टीवी का लेने का सोच रहे हैं, अगर आपका फेवरेट ब्रांड Xiaomi है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, ये टीवी भी बहुत ही जल्दी India में लॉन्च होने वाली है और आप इस टीवी को ले सकते हैं। दोस्तों लिस्ट में जो पांचवें नंबर की smart tv है वो नोकिया की तरफ से आने वाली है। नोकिया की ये जो टीवी है 43 इंच की होगी, 4K ultra HD resolution के साथ में आपको देखने को मिलेगी और ये बहुत ही जल्दी India में लॉन्च होने वाली है। दोस्तों इस टीवी में भी आपको सारे कनेक्टिविटी के सारे ऑप्शंस मिलेंगे, वाईफाई, ब्लूटूथ, इथरनेट, आपको HDMI port सब कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये एक smart tv है। यहाँ पर दोस्तों आपको 2.25 जीबी की रैम मिलेगी, 16 जीबी की आपको यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिलेगी, 178 डिग्री का आपको व्यूइंग एंगल मिलने वाला है, तीन HDMI port, two USB ports के साथ में ये टीवी अवेलेबल होगी और भी कनेक्टिविटी के सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे जो एक नॉर्मल टीवी में आपको देखने को मिलता है। और ये टीवी दोस्तों India में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है। हो सकता है कि ये मई लास्ट या फिर जून के फर्स्ट या लास्ट वीक में कंफर्म है कि जून से ज़्यादा नहीं जाएगा, जून तक ये भी टीवी लॉन्च हो जाएगी। तो अगर आप नोकिया का टीवी लेने का सोच रहे हो 43 इंच, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, ये टीवी भी India में लॉन्च होने वाली है।
तो यही दोस्तों पांच ऐसी टीवी हैं जो India में लॉन्च होने वाली हैं। आप इनको Super Smart tv बोल सकते हो क्योंकि करंटली जितनी भी टीवी अभी अवेलेबल हैं एक बजट सेगमेंट में, ये कहीं ना कहीं उनसे थोड़ी सी एडवांस है, कुछ ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे इन टीवीज़ में। और दोस्तों अगर आप भी कोई टीवी का मूड बना लिए हो लेने का तो ज़रूर कमेंट करके बता दो कि आपको इनमें से कौन सी टीवी के लिए आप एक्साइटेड हो, आप वेट करोगे कि आपको ये टीवी चाहिए, तो ज़रूर आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, Share और चैनल को Subscribe जरूर करें। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।
Music keeps me dancing.